तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है H&H Kart का पैकेज इसको मैंने ओर्डर किया था राउंड 25 डेज पहले और इसको आने में काफी टाइम लग गया मैं कुछ ज्यादा ही फ्रस्टेटेड हुग था मैं इनसे कॉंटेक भी कर रहा था बट कोई रिस्पॉंस नहीं आया बहुत टाइम बाद 5-6 दिन बाद रिस्पॉंस आता था उसके बाद मैं और ज़्यादा परिशान हो जाता था कि यह ओडर आएगा या नहीं आएगा हाला कि यह ओडर का प्राइस था राउंड 2600-1700 रुपे था इसलिए जाधा मिलको कोई प्रॉलम नहीं हुई बट मैं इसको अन्बॉक्स करने वाला हूँ देखता हूँ कि कैसा है समानवान कैसे मिलते हैं लेकिन इनका जो सर्वेस है बहुत ही घटी है एकदम आप अगर हो सके तो यहां से बिलकुल भी इस आइटम को मत करीदे हैं इलक्टोनिक आइटम किसी को भी यहाँ पर मत करीदे है क्योंकि यहां पर जो सर्वेस है बहुत घटी है इनकी टाइम अराउंड वो तो मैंने पुश किया इसलिए मुझे यह 25 दिन में मिलिया वरना आपको शायद हो सकते था कि एक देट दो महीने भी लग जाते इसके अलावा यहां पर एक और चीज़ यह कि इनोंने कुछ आइ पर यह कंपनी मुझे लगी है वो है रूबु डॉट इन उसका मेर को जा से दा तीन से चार दिन में पार्सर मिल जाता है और वो टाइमली रिस्पांड करते हैं पार्ट का क्वालिटी भी अच्छा है और मैंने उसके अन्बॉक्सिंग वीडियो भी बनाए है तो आप सब प्रिपेड ओर्डर था देख लिजे और यहां पर एड्रस भी लिखा हुआ है मेरा और बाकि यह कहां से शिप करते हैं देखे न्यू डेली टावर डेली इनका पूरा एड्रस है यह प्लॉट नंबर सेवन फर्स्ट लूर ठीक है यह एड्रस हैंगा और बिलकुल घट करते हैं तो कंपनी मेरे कहल से बंदों की कागार में कुछ तो प्रॉलम है जो यह लोग बिलकुल बिजनस को कुछ सीरेसली लेते नहीं है भाई अगर चलाना नहीं है बिजनस तो छोड़ दो ना तुगान बंद कर दो अपनी घर बैठ जाओ कौन तो मैं भूल रहा है जब वायर स्ट्रिपर और यह देखे खूला हुआ है पुरा पैकेजिंग देखिया पहले पैकेजिंग आप देख लिए किस टाइप की है थर्ड ग्लास पैकेजिंग है ऐसा कोई रखता है गया मतलब सेल को यह सल एक दूसरे टाच हो जाएंगे तो शॉट सरकेट हो सकता है यह यहां पर इनको सेल को एकदम प्रॉपरली पैक किया जाता है और यह देखिए छे सल मैंने बगाया थे एक दू तीन चार पांच और एक होना चेस में हाई यह रहा तो छे सल हो गए उपन कंडिशन में भीजें होने कोई सेफटी नहीं है यह कुछ नहीं है और यह कुछ समा इस नहीं है फिर यह चारजिंग मॉड्यूल है टाइप सी वाले चारजिंग मॉड्यूल है उसके यह डिस ओल्लिंग वायर है प्रोटेंश्यो मेटर है 3.5 mm जैक स्टीरियो वाला है फिर यह कुछ नच्स हैं बोल्ट्स हैं फिर यह चार्जिंग सॉकेट है ठीक है और इसक हैं और क्यास में यह देखिए तो मेरे को तो बिल्कुल घटिया लगा है इनका H&H कार्ट का बिल्कुल कोई ethics से नहीं है कि कब कैसे respond किया जाता है समान मुझे पता नहीं कि चलेंगे भी यह नहीं चलेंगे और इनका condition देखे लग रहा है कि यह बिल्कुल interested ही नहीं है इसको sell करने में बस यह कि किसी तरह काम चला रहे है 3S BMS देखिजिए ठीक है यह BMS यह जो है बैटरीज आपने देखी छे बैटरीज है और पैकेजिंग बिल्कुल घटिया है ऐसे open बैटरीज दे रही है जैसे कोई छोटी मोटी आइटम हो यह safety wise बिल्कुल घटिया है ऐसा होना नहीं चीए आपको open बैटरीज नहीं देना जाए क्योंकि short circuit के chances होते हैं और यह देख सकते हैं यह पूरा ऐसे open है तो I would not recommend यह आप यहां से खरीदो थोड़ा बढ़िया थोड़ा पैसा डाल के समाना आएगा टाइम पर delivery होगा और जो है लोग respond करते हैं तो यह कुछ जो feedback था मुझे H&H card के बारे में देना था तो thank you दोस्तो